तो welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Shiba Inu के प्राइस प्रेडिक्शन के ऊपर बात करने वाले हैं। अलग अलग टाइप से तेरह जो Crypto Analyst है, विशेषज्ञ है, उनकी तरफ से Shiba Inu में 400 परसेंट तक के पंप की यहाँ पर बात कही गई है, जिसको आज हम कवर करेंगे। और इसके बाद हम देखेंगे कि एक फोर्ब्स की रिपोर्ट भी आई है, नई रिपोर्ट है ये, जिसके आधार पर Shiba Inu के प्राइस प्रेडिक्शन का दावा यहाँ पर किया जा रहा है। दोस्तों दोनों ही प्रेडिक्शन में ज़मीन आसमान का अंतर है, पहले ही बता दूं। और दूसरी बात ये भी बता दूं कि ये जो प्रेडिक्शन Shiba Inu का बता रहा हूँ, ये इन विशेषज्ञों के बेसिस पर है। उसके बाद एंड में मैं अपना ओपिनियन दूंगा कि मुझे कहाँ तक लगता है कि Shiba Inu का प्राइस प्रेडिक्शन कहाँ तक जा सकता है। तो फुल वॉच करना, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट। देखिए, हम ये प्राइस प्रेडिक्शन ऐसे टाइम कर रहे हैं जब बिटकॉइन पैंसठ हज़ार डॉलर के लेवल पर रुक गया है। और सबसे कमाल की बात यह है कि वैसा ही परफॉर्मेंस फिर से बिटकॉइन करने लग चुका है, वैसे ही हरकत जैसे कि हमेशा ये करता आया है, यानी कि वही कि छाछठ पैंसठ सत्तर हज़ार पर पहुंचने के बाद जो गिरावट है वो स्टार्ट हो चुकी है। अगर यहाँ पर आप ग्राफ देखो तो कई बार इस लेवल पर जाने के बाद मार्केट टूटा है और यही गिरावट वापस जो है यहाँ तक पहुँचने के बाद हो चुकी है। तो क्या यार हम ये माने कि अभी बिटकॉइन का समय नहीं आया इससे ऊपर का, तो ऐसे में जब समय आएगा तो Shiba Inu कहाँ तक होगा? चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहला प्राइस प्रेडिक्शन तेरह विशेषज्ञ फाइनेंशियल एक्सपर्ट के द्वारा Shiba Inu में 400 परसेंट की रैली का बात कही गई है। वो कब कही गई है और कैसे क्या होगी? तो यहाँ पर अगर आप देखें तो तेरह ग्रुप सदस्यों के द्वारा यहाँ पर समूह ने अनुमान लगाया है कि शिबा में 400 परसेंट की रैली आएगी। लेकिन यार मैं इस न्यूज़ को बताते हुए बड़ा ही हास्यप्रद महसूस कर रहा हूँ और बड़ा ही हंसी आ रही है मुझे, क्योंकि इन लोगों का प्राइस प्रेडिक्शन आप देखोगे ना तो चौंक जाओगे, क्योंकि यहाँ पर देखने को तो तेरह फाइनेंशियल एक्सपर्ट है ये, लेकिन मुझे लगता है कि इनको जीरो परसेंट भी नॉलेज नहीं है शिबा का। क्योंकि अगर आप यहाँ पर गौर करोगे तो इन्होंने क्या बोला है कि यहाँ पर बोला है कि Shiba Inu आने वाले समय में मंदी से उभरेगा और मंदी के बाद इसमें भारी गिरावट देखने के बाद एक पंप सा आएगा। तो इस टाइप से मार्केट यहाँ तक रहा, यहाँ तक रहा, बहुत सारी इन्होंने यहाँ पर बातें कही। लेकिन जब जो एक्सपर्ट की तरफ से जो रिजेक्शन आया है Shiba Inu में, उस हिसाब से अगर हम Shiba Inu का जो अनुमान लगाए वो ये कह रहे हैं कि Shiba Inu की जो प्राइस है तेरह क्रिप्टो विशेषज्ञ के अनुसार 400 परसेंट की जो रैली है वो 2030 में आएगी। अब आप समझ सकते हैं कि 2030 में जो है रैली आएगी। फिर ये आगे कहते हैं यहाँ पर उल्लेखनीय विशेषज्ञों ने भविष्यवाणी की है कि प्राइस उन्नीस मतलब पाँच जीरो के साथ नौ पर कारोबार कर रही थी और फिर इस साल के अंत तक इसमें ग्यारह परसेंट की ग्रोथ आएगी और प्राइस दस के लेवल पर रहेगी, यानी कि चार जीरो के साथ दस के लेवल। यानी कि इनको ये भी अंदाज़ा नहीं है कि अभी ऑलरेडी प्राइस सत्रह के लेवल पर है, यानी कि ये यहाँ से भी नीचे घटाने का यहाँ पर बात कर रहे हैं जो कि इस लेवल पर रहेगी। ठीक है, यहाँ से लेकर ग्यारह परसेंट इसमें पंप आएगा। इसके बाद अभी थोड़ा समझिए पूरी बात को। यहाँ पर फिर ये कहते हैं कि चालीस का जो लेवल, सत्रह का जो लेवल है उसमें इकहत्तर परसेंट का यहाँ पर मौजूदा कीमत में लक्ष्य के हिसाब से पंप रहेगा और दो हज़ार पच्चीस में ये कह रहे हैं Shiba Inu की प्राइस जो है ये जा सकती है। दो हज़ार तीस का फिर इन्होंने टारगेट रखा है पैंतालीस का, यानी कि दो हज़ार तीस में ले जाके ये चार जीरो के साथ पैंतालीस का लेवल ले रहे हैं। अब या तो इनको कुछ भी अनुभव नहीं है या फिर बैठे बिठाए एक आर्टिकल लिख दिया बिना नॉलेज के। ये आप इनको पता होना चाहिए कि जो पैंतालीस का लेवल ये दो हज़ार तीस का बता रहे हैं, ऑलरेडी अभी फरवरी में ही पैंतालीस का लेवल टच करके आया है Shiba Inu. इसका मतलब सीधा सा है कि ये पे चार सौ परसेंट की रैली के लिए दो हज़ार तीस का यानी कि छः साल का इंतज़ार कर रहे हैं, जिसमें तेरह क्रिप्टो एक्सपर्ट है ये लोग। अब इनकी बेवकूफ़ीपन का यहाँ पर क्या उदाहरण दे, कम है यार, क्योंकि ऑलरेडी अगर ये Shiba Inu में चार सौ परसेंट की रैली को दो हज़ार तीस में दिखा रहे हैं तो इसका मतलब है कि बिटकॉइन में भी रैली नहीं आएगी फिर तो। और बिटकॉइन में अगर पंप नहीं आएगा तो ऑब्वियसली पूरे क्रिप्टो मार्केट में पंप नहीं आएगा। ये तो यही बता रहे हैं ना, क्योंकि Shiba Inu सहित पूरे क्रिप्टो मार्केट बिटकॉइन के पीछे चलता है और अगर बिटकॉइन बढ़ता है तो ऑब्वियसली Shiba Inu बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ये तो फाइनल है। क्यों नहीं बढ़ेगा, क्या तुक बनता है? तो ये जो प्राइस प्रेडिक्शन है ना, पूरी तरीके से फ्लॉप है, ठीक है, पूरी तरीके से फ्लॉप प्राइस प्रेडिक्शन है। इस टाइप के प्राइस प्रेडिक्शन को बताने का ही मकसद ये है कि ये तेरह फाइनेंशियल एक्सपर्ट बहुत लंबे लंबे फेंक रहे हैं, तो ऐसी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। ये रियलिटी बता रहा हूँ, Shiba Inu का प्राइस प्रेडिक्शन बता रहा हूँ कि इस टाइप की रियलिटी पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। कुछ गलत एक्टिविटी या गलत तरीके से बदनाम करने के लिए किसी क्रिप्टो करेंसी को इस टाइप का प्रेडिक्शन दिया जाता है, ये कहीं से भी तुक नहीं बन रहा है। अब मैं आपको सेकंड प्राइस प्रेडिक्शन फोर्ब्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। अब जब फोर्ब्स की रिपोर्ट आई, ये एक नई रिपोर्ट है जिसमें यहाँ पर बताया गया है कि जो फोर्ब्स की रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बोला गया है कि एक नई भविष्यवाणी आ रही है और एक एक्सपर्ट, रणनीतिक एक्सपर्ट ने पूर्वानुमान जारी किया है शिबा का, जिसमें उम्मीद की एक नई किरण यहाँ पर जगी है, जिसमें बोला है कि हंड्रेड परसेंट से अधिक Shiba Inu बढ़ेगा और तीस के लेवल पर पहुँच जाएगा, चार जीरो के साथ तीस। ठीक है, ये कब होगा? विश्लेषकों को लगता है कि मीम कॉइन दो हज़ार चौबीस के अंत तक इस लेवल पर जो है पहुंच जाएगा।
उसके बाद कहा गया है कि फोर्ब्स अधिक तेज़ी से भविष्यवाणी की ओर झुक रहा है और उम्मीद है कि मुद्रा का जो ये लेवल है करेंसी का, इस लेवल तक जा सकता है। ठीक है, फिर इसके बाद ये आगे कहते हैं यहाँ पर कि C I F D A Q blockchain ecosystem के चेयरमैन ने भी यहाँ पर जो है Shiba Inu के लिए पॉजिटिव इम्पैक्ट दिया है और उनके अनुसार कठिनाई ज़रूर है, लेकिन 2024-25 तक Shiba Inu अधिक मूल्य प्राइस के साथ लगभग इस लेवल पर पहुंच जाएगा। तो ये लोग भी यहाँ का टारगेट ले रहे हैं। अब ये ठीक है, तुक बनता है क्योंकि सबका अपना अपना ओपिनियन है, किसी को कुछ नहीं कहा जा सकता है। 24-25 में ये 30 तक ही ले जा रहे हैं Shiba Inu को, यानी कि कोई ग्रोथ नहीं दिखा रहे हैं। ग्रोथ आई और ग्रोथ वहीं की वहीं रह गई है, लेकिन हालांकि ये शिबा इकोसिस्टम का डेवलपमेंट कंटिन्यूसली बता रहे हैं, कंटिन्यूसली डेवलपमेंट होगा, बाजार इस भविष्यवाणी की उपस्थिति के हिसाब से होगा। इसके बाद ये आगे कुछ और सालों का प्राइस प्रेडिक्शन बता रहे हैं, छः सालों का। फिर मैं अपना ओपिनियन बताऊंगा, तो एंड तक वीडियो को देखते रहना। यहाँ पर अगर मैं बताऊँ तो इन्होंने कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि 2025 तक Shiba Inu की प्राइस जो है इस लेवल को टच करेगी 74 तक, और 26 में कीमत कम होगी, थोड़ी गिरेगी और उसके बाद 30 तक रह सकती है, और 28 में फिर से थोड़ा उम्मीद है बढ़ने की, जिसके बाद प्राइस यहाँ के लेवल पर पहुँचेगी। 29 में इसमें वृद्धि हो सकती है और संभवतः इस लेवल पर 29 में जो है प्राइस तीन जीरो के साथ 161 के लेवल पर चली जाएगी और 2030 तक Shiba Inu चार जीरो के साथ 63 रहेगी। यानी कि कुल मिला के वहीं घूम फिर के वहीं का वहीं घुमाया जा रहा है। ठीक है, अब ये थोड़ी सोचने वाली बात है कि फोर्ब्स की रिपोर्ट भी थोड़ी कहीं ना कहीं एक इसी टाइप से इशारा कर रही है। यानी कि अभी तक मैं ओपिनियन मैंने देखा है कि सबने Shiba Inu की ग्रोथ के बारे में कुछ भी नहीं बताया है, यानी कि ग्रोथ नहीं दिखा रहे हैं। तो क्या ये रियलिटी बन जाएगी और Shiba Inu कुछ भी नहीं बढ़ेगा, वहीं का वहीं घूमता रहेगा जैसा कि यहाँ बताया गया है छः सालों का? अब ये तो समय ही बताएगा, क्योंकि तेरह फाइनेंशियल एक्सपर्ट ने भी 400% की रैली के लिए तीन दो हज़ार तीस का इंतज़ार किया है। अब अगर मेरा ओपिनियन माने तो मेरे ओपिनियन से अगर बुल रन आता है तो 45 का लेवल और एक जीरो किल करने का लेवल आसानी से अचीव हो जाएगा इसी साल, क्योंकि बिटकॉइन में मैंने देखा है कि अगर 50% भी पंप हो गया ना बिटकॉइन, तो Shiba Inu में 300-400% का पंप हो जाएगा, समझ रहे हैं, मीम टोकन सहित। और अगर बिटकॉइन बिटकॉइन 200-300% बढ़ गया, जैसे कि डेढ़ लाख डॉलर के लेवल पर पहुंच गया, तो Shiba Inu में आसानी से हज़ार परसेंट का पंप हम मान के चल सकते हैं।
और अभी मीम टोकन कैटेगरी में shiba inu अच्छा खासा मतलब बैठा हुआ है पोजीशन लेके, अच्छा टोकन माना जा रहा है, तो कोई तुक नहीं बनता कि नहीं बढ़ेगा। ये कब पोजीशन बनती है? जब बुल रन नहीं आएगा और बिटकॉइन भी कोई ख़ास कमाल नहीं करेगा, वही एक लाख के नीचे ही घूमता रहेगा, तो फिर हम कह सकते हैं कि ये जो प्राइस प्रेडिक्शन है ये सटीक बैठ सकते हैं कि तीस तक यार हम देख रहे हैं कि बिटकॉइन भी एक लाख के लेवल के लिए ही तरस रहा है, यहीं का यहीं घूमे जा रहा है। जैसे कि दो सालों से shiba inu नहीं बढ़ा था तो बिटकॉइन भी कोई ख़ास कमाल नहीं कर पाया था, सोलह हज़ार तक पहुंच गया था। तो ऐसी कुछ स्थिति आती है तो फिर ये प्राइस प्रेडिक्शन सटीक हो जाएंगे मेरे हिसाब से, ये वाले ये वाले। लेकिन अगर बिटकॉइन बढ़ा, क्रिप्टो मार्केट बढ़ा, तो मेरे हिसाब से shiba inu भी धमाल करेगा, उसी अकॉर्डिंग उसी परसेंट के हिसाब से ये बढ़ेगा। तो I hope ये प्राइस प्रेडिक्शन shiba inu का सटीक रहा होगा। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।